Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Nursing Notes. और आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम B S C nursing first year के माइक्रोबायोलॉजी जो सब्जेक्ट है उसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। सबसे पहले हम देखेंगे इसके लॉन्ग क्वेश्चंस के बारे में, ठीक है, जो पंद्रह से दस से या फिर पंद्रह नंबर के जो होते हैं उनके बारे में। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आप कौन से भी यूनिवर्सिटी के हो या फिर कौन से भी स्टेट्स के हो, कौन से भी कॉलेज के हो, सबके लिए इंपॉर्टेंट है, सेम रहते हैं, कोई चेंजेस नहीं होते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेम ही होंगे। सबसे पहले जो होंगे हमारा लॉन्ग क्वेश्चन वो है define sterilization, discuss about physical method of sterilization, ठीक है। फिजिकल मेथड कौन कौन से हैं, जैसे कि हमारा हीट वगैरह हो गया, फ्यूमिगेशन हो गया, इस तरीके से जो मेथड है वो आपको इंक्लूड करने हैं, दस से पंद्रह है। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन बनेगा पंद्रह नंबर का, ठीक है। सेकेंड है define infection and types of infection, ठीक है, इन्फेक्शन क्या होता है एंड टाइप्स ऑफ इन्फेक्शन, ये भी पंद्रह नंबर का क्वेश्चन बनता है। सेकेंड है, सॉरी थर्ड क्वेश्चन हमारा वो है define and classification sorry classify hyper sensitive, ठीक है, हाइपर सेंसिटिविटी जो है होती है उसके बारे में लिखेंगे। Discuss in details about type first hyper sensitivity, type first जो हाइपर सेंसिटिविटी उसके बारे में लिखना है, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन है हमारा डिफाइन इन्फेक्शन, ठीक है, discuss in details about hospital borne infection, जो नोसोकोमियल इन्फेक्शन जो होता है हॉस्पिटल बॉर्न इन्फेक्शन उसके बारे में लिखना है। Their development and control, और उसके डेवलपमेंट से लेकर उसके जो कंट्रोल होता है उस तक आपको लिखना है। ये भी सेम पंद्रह नंबर का क्वेश्चन बनता है। इसके बाद name the malarial parasites, malarial जो पैरासाइट्स होते हैं उसके बारे में लिखना है आपको, नाम लिखने, चार होते हैं पांच होते हैं, ठीक है। अभी नया अमेरिका भी आ गया है, ठीक है, मलेरिया फैल्सीपेरम, मलेरिया अमेरिकी, ठीक है। Describe the life cycle and laboratory diagnosis of any one of them, मतलब किसी भी एक का जो लाइफ साइकिल है उसके बारे में लिखना है एंड लेबोरेटरी डायग्नोसिस के बारे में लिखना है, ठीक है, उन चारों पांचों में से। इसके बाद define bacteria, discuss in details about hepatitis B virus. Define bacteria, bacteria क्या होता है और जो हेपेटाइटिस जो बी वायरस होता है उसके बारे में आपको क्या है लिखना है। इसके बाद सेवन जो क्वेश्चन है हमारा वो है classify mycobacterium and explain in details about morphology, pathogenesis and laboratory diagnosis of the pulmonary tuberculosis. T B के बारे में आपको इसके अंदर लिखना है। पहले लिखना है क्लासीफाई माइकोबैक्टीरियम, माइकोबैक्टीरियम के बारे में आपको लिखना है और इसके बाद इसके अंदर एक्सप्लेनेशन करना है, ठीक है। इसके बाद आठवां जो क्वेश्चन है हमारा, explain in details common bacteria and their pathogenicity, ठीक है, इसके बारे में आपको लिखनी है। इसके बाद लास्ट हमारा लॉन्ग क्वेश्चन है वो है ninth, define immunity and types of immunity. Immunity क्या होती है और इसके जो टाइप्स है वो आपको लिखने हैं, ठीक है। शॉर्ट क्वेश्चंस जो कि आपके पांच से लेकर आठ नंबर के जो क्वेश्चन बनते हैं उसके बारे में आपको लिखना है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा difference between prokaryotic and eukaryotics, ठीक है, जो सेल्स होती है हमारी उसके बारे में लिखना है। सेकेंड है sources and transmission of infection, जो सोर्सेस होते हैं मोड ऑफ इन्फेक्शन जो कि हमारा, वो आपको इसके अंदर लिखना है। And transmission of the infection वो भी आपको इसके अंदर इंक्लूडेड करना है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है what is autoclave, autoclave क्या होता है उसके बारे में आपको लिखना है। एंड ये भी आपके पांच से आठ नंबर का क्वेश्चन बनता है। Fourth question life cycle of plasmodium, plasmodium जो होता है उसके बारे में, लाइफ साइकिल के बारे में लिखना है। Fifth question structure of bacteria, bacteria के स्ट्रक्चर के बारे में लिखना है। Six one types of immunity, immunity के बारे में लिखना है, ठीक है, टाइप्स कौन कौन सी इम्यूनिटी, ये शॉर्ट क्वेश्चन के अंदर भी आपके बनता है क्वेश्चन। सेवन लास्ट क्वेश्चन हमारा difference between staphylococci and streptococci, इनके बारे में आपको लिखना है, डिफरेंस लिखना है। ये भी सात पांच से आठ नंबर का क्वेश्चन बनता है। तो इस तरीके से क्या आपके माइक्रोबायोलॉजी के क्वेश्चंस बनते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपको इसकी स्टडी करनी पड़ेगी। यदि इनसे रिलेटेड कोई भी आंसर चाहिए तो आपको कुछ आंसर तो आपको मिल ही जाएंगे, जैसे कि इन्फेक्शन के ऊपर है, इम्यूनिटी के ऊपर है, स्टेरिलाइजेशन के ऊपर है, इनके नोट्स हमारे चैनल पे भी अवेलेबल है, ठीक है, वहां से आप इसको पढ़ सकते हो, ठीक है। और भी जो सब्जेक्ट है उनकी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हमारे चैनल पे अवेलेबल है, आप उनको भी देख सकते हो। उन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, जैसे कि एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, फंडामेंटल हो गई, इसके बाद साइकोलॉजी हो गई, ठीक है। इस तरीके से जो सब्जेक्ट है अदर सब्जेक्ट उनके भी माइक्रो सॉरी बायोकेमिस्ट्री हो गई, उसके भी notes sorry important questions available है, ठीक है, उनकी सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से जाके देख सकते हो। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा कि B S C first year B S C nursing first year के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन कौन से हैं माइक्रोबायोलॉजी के, ठीक है, और अदर भी जो सब्जेक्ट है उसके भी लिंक्स नीचे दे रखे हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.